गुड मॉर्निंग बच्चों। चलिए पढ़ते हैं क्लास थर्ड की Hindi ग्रामर की बुक चैप्टर फ़र्स्ट। ये हमारा कंप्लीट नहीं हुआ था। हम इसे वैसे रिवीजन कर रहे हैं तो पुनः पढ़ रहे हैं। पहले हो चुका है हम। ये हमारा यहाँ तक हो चुका था। अब हम पढ़ेंगे भाषाओं के रूप। चैप्टर फ़र्स्ट का ये पॉइंट रह गया यहाँ से भाषाओं के रूप। हम विभिन्न हम विभिन्न प्रकार की भाषाएँ बोलते हैं। संसार में विभिन्न प्रकार की भाषाएँ बोली जाती हैं। जैसे जापान, जापानी, फ्रांस, फ्रांसीसी, इंग्लैंड में अंग्रेज़ी, चीन, चीनी, रूस, रूसी और भारत में Hindi. भारतवर्ष की प्रमुख भाषाएँ। भारतवर्ष की प्रमुख भाषा, सॉरी, भारत की राष्ट्रीय भाषा कौन सी है? Hindi. Hindi के अतिरिक्त हमारे देश के विभिन्न राज्यों में अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं, जैसे बांग्ला, पंजाबी, गुजराती, उर्दू, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, तमिल, मैथिली, बोडो, असमिया आदि। ये हमारे देश में अलग अलग जगह अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं। अब देखिए लिपि। किसी भी भाषा को लिखने के लिए कुछ अक्षर निश्चित होते हैं। किसी भी भाषा को लिखने के लिए कुछ अक्षर निश्चित होते हैं। किसी भाषा को जिस ढंग से लिखा जाता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम लिपि कहते हैं। भाषा के लिखित रूप को लिपि कहते हैं। भाषा के लिखित रूप को क्या कहते हैं हम? लिपि कहते हैं। प्रमुख लिपियाँ देखिए इस प्रकार से है। देखिए Hindi, ये आपकी भाषा हो गई, ये आपकी लिपि, ठीक है। देखिए Hindi ये भाषा और इसकी लिपि क्या है? देवनागरी। संस्कृत देवनागरी, नेपाली देवनागरी, अंग्रेजी रोमन, उर्दू फारसी, पंजाबी गुरुमुखी। ये सब क्या हो गई? ये आपकी भाषाएँ हो गई और ये आपकी लिपि हो गई। व्याकरण। संसार के प्रत्येक भाषा को अपना व्याकरण होता है। संसार की प्रत्येक भाषा का अपना व्याकरण होता है। व्याकरण का ज्ञान भाषा को शुद्ध लिखना और बोलना सिखाता है। अतः किसी भी भाषा को कुशलता पाने के लिए उस भाषा के व्याकरण का ज्ञान होना आवश्यक है। यानी कि भाषा हमें शुद्ध रूप से लिखना, बोलना सिखाता है। जिस विद्या से हम भाषा को शुद्ध रूप में लिखना व बोलना सीखते हैं उसे हम क्या कहते हैं? व्याकरण कहते हैं। देखिए कुछ पॉइंट है इधर। अपनी बात कहना व दूसरों की बात समझना ही भाषा है। भाषा के दो भेद होते हैं, मौखिक व लिखित। भाषा के लिखित रूप को क्या कहते हैं हम? लिपि कहते हैं। व्याकरण वह विद्या है जिसके माध्यम से हम शुद्ध भाषा लिखना व पढ़ना बोलना सीखते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। ये आपका चैप्टर हो चुका है कंप्लीट।
और ये देखिए आपके लिए होमवर्क में ये हमने पहले दिए थे, ये टिक दी करेक्ट है। गा सही विकल्प चुनिए। फर्स्ट, बोलकर दूसरों से अपनी बात कहना भाषा का कौन सा रूप है? आ मौखिक, बा लिखित, सा सांकेतिक। तो बोलकर अपनी बात दूसरों को समझाना वो हमारा मौखिक भाषा कहलाता है। सेकंड देखिए, Hindi किस लिपि में लिखी जाती है? आ रोमन लिपि में, फारसी लिपि में या देवनागरी लिपि में? तो हम Hindi देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अब देखिए हमारे देश की राष्ट्रभाषा है आ Hindi, बा अंग्रेजी, सा उर्दू। तो हमारे देश की राष्ट्रभाषा कौन सी है? Hindi. फोर्थ पॉइंट देखिए, भाषा के शुद्ध उपयोग में नियमों का ज्ञान कौन कराता है? यानी भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, पढ़ना, लिखने का ज्ञान कौन कराता है? आप व्याकरण व सॉरी बा वाक्य, सा लिपि। तो क्या कराता है? व्याकरण। व्याकरण ही हमें भाषा का शुद्ध ज्ञान कराता है। ये देखिए अब आपके फ्लफ यानी रिक्त स्थान, सही शब्द लिखकर स्थानों की पूर्ति कीजिए। भाषा के द्वारा हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं, मतलब भाषा के माध्यम से हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं। भाषा के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। बोलकर अपनी विचार प्रकट करना कौन सी भाषा कहलाता है? मौखिक भाषा। बोलकर अपने विचार को प्रकट करना मौखिक भाषा कहलाती है। अखबार लिखित भाषा का उदाहरण है। लिखित भाषा का उदाहरण क्या है? अखबार। भारत की राष्ट्रभाषा Hindi है। भारत की राष्ट्रभाषा क्या है? Hindi है। ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क हो चुका है। आप इसे लर्न करना, अपनी डायरी में नोट भी करना। ठीक है, ये कुछ पहेली दी गई है, आप भी अपनी नोटबुक सॉरी बुक में इन्हें फिल करना, कौन कौन सी लैंग्वेज है इसमें। ठीक है, इसमें से देख के ये आपके लिए होमवर्क हो गया। आज के लिए इतना ही। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।